रीवा जिले का होनहार बालक लोको पायलट के पद पर पदस्थ था, जिसकी महाराष्ट्र में सड़क दुर्घटना में निधन हो गया था। जैसे ही निधन की खबर क्षेत्र के लोगों को लगी, पूरा तराई अंचल शोक की लहर में डूब गया। वहीं परिजन उस बालक का पार्थिव शरीर लाने महाराष्ट्र के लिए गए थे, जो शाम को सतना पहुंचा। आपको बता दें कि गौरव गौतम पिता जगन नायक गौतम उम्र छब्बीस वर्ष निवासी भीतरी तहसील जवा के निवासी थे। पिता बी ई ओ के पद पर जवा में पदस्थ हैं। वहीं बालक की सड़क दुर्घटना में निधन की खबर सुनकर उनके परिवार में दुख का पहाड़ टूट पड़ा। गौरव गौतम जगन्नायक गौतम के इकलौते पुत्र थे। वहीं उस बालक को चाहने वाले उसकी अंतिम झलक देखने के लिए सतना रेलवे स्टेशन पर हजारों की संख्या में लोग मौजूद थे। वहीं सतना रेलवे स्टेशन पर जैसे पार्थिव शरीर पहुंचा तो लोगों ने नम आंखों से उस बालक को विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित की। वहीं लोगों ने भगवान से प्रार्थना की कि इस दुख को सहन करने के लिए परिवारजनों को ईश्वर शक्ति प्रदान करे।
पेन कहाँ है पेन? एक नाम लिखना पड़ेगा ना अभी, अभी के लिए मिसमैच। अभी तो जाएंगे ना ये लोग, तो जान ही रहे हैं अपन। अरे हो गया, जान देना। हाँ तो इसी में डाल, मत देखो मत देखो मत देखो मत देखो मत हो गया, लिख दिए। दो पा, पार्टी को देना, दो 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 और।
इतने सुंदर सुंदर गहने हैं लाए, दुल्हन के रूप में चार चांद लगाए। समदड़िया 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 समदड़िया।
प्यार के रिश्ते को और गहरा बनाए, समदड़िया आभूषण का जादू है छाए। समदड़िया आभूषण, समदड़िया आभूषण।